ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मकर यानी कि Capricorn के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो है 26 अगस्त से 1 सितंबर के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह आपके लिए यानी कि मकर के लिए। आ, मेरा जो साप्ताहिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा पर आधारित होता है और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं और करीबन सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। इस हफ्ते की बात करें तो आपके पंचम भाव से स्टार्ट कर कर आपके सप्तम भाव तक उनका गोचर रहेगा। आ, इस पूरे कालखंड में वो कई ग्रहों के साथ रहेंगे, दृष्टि संबंध बनेगा, योग संबंध बनेगा, भावों में जाएंगे, राशियों में जाएंगे। चंद्रमा मन के कारक होते हैं और उनका डे टू डे एक्टिविटीज़ पर बहुत प्रभाव होता है। जिस भी भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं। इसलिए चंद्रमा की विशेषता बहुत है और साप्ताहिक राशिफल की विशेषता भी बहुत है। अब कैसे अपने आने वाले सप्ताह को प्लान आउट करें, हर एरिया में हर एरिया को मैं टच करने का इसमें प्रयास करता हूँ। तो सभी चीज़ों की विवेचना करने का मैं अपने स्तर पर प्रयास करूँगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को ऑब्जर्व कर सकते हैं। शुरू करते हैं। सर्वप्रथम आपके पंचम भाव में चंद्रमा रहेंगे, उच्च के होंगे और ये 26 अगस्त को ऑलरेडी वहाँ पे विद्यमान होंगे और 28 अगस्त सुबह के 4 तक वहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पंचम भाव में आना अच्छा ही माना जाता है। यहाँ पर वो उच्च के हैं तो और भी श्रेष्ठ है। आपके लिए केंद्र के स्वामी हैं तो यहाँ पर जब वो आएंगे तो ये एक राजयोग बनेगा और इसके साथ ही यहाँ पर गुरु के साथ भी उनकी युति है जो गजकेसरी योग बना रही है। और गुरु आपके तीसरे भाव के और बारहवें घर के स्वामी हैं, यानी कि तीसरे भाव का स्वामित्व यानी कि पराक्रम रहेगा, आगे बढ़ने की क्षमता और कुछ नया करने का प्रयास भी रहेगा। और क्योंकि राजयोग बना रहे हैं और ये लक्ष्मी स्थान में बन रहा है तो पैसा भी आएगा और बारहवें घर के स्वामी है तो विदेश से पैसा आएगा, सातवें घर के स्वामी है बिजनेस में धन की प्राप्ति होगी। तो हफ्ते का शुरुआती भाग आपके लिए अत्यंत उत्साहपूर्ण और अत्यंत विशेष दिख रहा है। क्रिएटिविटी रहेगी, नई चीज़ें स्टार्ट करने का मौका मिलेगा। मंत्र साधना का अच्छा समय है। नवम से नवम भाव में गुरु और चंद्रमा की जोड़ी है, यानी कि धार्मिक एक चेतना भी रहेगी और धार्मिक चीज़ों को करने का अवसर भी प्राप्त होगा। स्टूडेंट्स के लिए भी अच्छा है और माइंड में बहुत आइडियाज़ आएंगे, तो बहुत अच्छा समय आपका दिख रहा है। बस ध्यान ये देना है कि ये दोनों ही ग्रह कहीं ना कहीं जहाँ बृहस्पति की बात कर रहे हैं तो वो एक्सपेंड करते हैं, चंद्रमा की बात कर रहे हैं तो वो सेंसिटिव है, तो ओवर थिंकिंग कभी कभी तंग कर सकती है, लेकिन अदरवाइज समय अच्छा है। नवांश कुंडली बता रही है कि कॉन्फिडेंस रहेगा। दशमांश कुंडली बता रही है कि कार्य क्षेत्र में अच्छा कार्य कर पाएंगे, क्रिएटिव कार्य कर पाएंगे। बिजनेस के हिसाब से भी बहुत अच्छा है, लेकिन अगर फैमिली बिजनेस है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कहीं संबंधों पर विकार ना पड़, संबंधों में विकार ना आ जाए।
लव लाइफ ठीक है, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखेंगे तो अच्छा है। वैवाहिक जीवन यहाँ पे भी अच्छा ही दिख रहा है सब कुछ, लेकिन वाणी पर कंट्रोल बहुत रखना पड़ेगा। स्टूडेंट्स बहुत शुभ समय है, क्योंकि पंचम भाव में ही सब कुछ हो रहा है, स्टूडेंट्स के लिए तो अत्यंत विशेष है। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको पेट के रोग, हृदय संबंधित रोग अगर ऑलरेडी है दिक्कत होगी, और इंडाइजेशन तंग करेगी, लिवर के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका आ, तीसरा घर भी बली है, तीसरा घर ही बली है, यानी कि जैसा मैंने कहा कॉन्फिडेंस काफ़ी रहेगा। चंद्रमा 28 तारीख सुबह के 4 बजे आ जाएंगे आपके छठे भाव में, यानी कि मिथुन में, और 30 अगस्त सुबह के 11 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का छठे भाव में आना बहुत अच्छा हो नहीं माना जाता, लेकिन मिश्रित माना जाता है। अच्छा प्रभाव क्या होता है कि रुके हुए कार्य बनते हैं। अब यहाँ पर मंगल के साथ हैं जो लाभेश हैं, यानी कि कोई अटका हुआ पैसा था आपका वापस आ सकता है। चतुर्थेश है, यानी कि प्रॉपर्टी का कोई कार्य अटक रहा था वो पूर्ण होगा, प्रॉपर्टी का लीगल कार्य पूर्ण होगा, और ओवरऑल कोई लीगल कार्य आपका बहुत लंबे टाइम से अटक रहा था उसमें पूर्णता यहाँ पर आ सकती है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ आपके लिए दिख रही है। आ, कहीं ना कहीं ये भी प्रतीत तो होता है कि आपके अंदर आगे बढ़ने की चेष्टा बहुत रहेगी। मंगल छठे भाव में बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं, आ, तो ये बता रहा है कि कुछ नया कर गुजरने की हिम्मत रहेगी, लेकिन छठे घर के चंद्रमा है, मैं हमेशा कहता हूँ कि व्यर्थ की चिंताएं तंग करेंगी। बुध की राशि में है, यानी कि आप बहुत परेशान रहेंगे, तो मानसिक चेतना पर ध्यान देना है, मेडिटेशन करना है, शांत रहना है, रिएक्ट नहीं करना, उलझना नहीं है लोगों से, क्योंकि यहाँ पे गुस्सा भी थोड़ा सा आपके अंदर रहेगा, क्योंकि मंगल छठे भाव के और चंद्रमा के साथ है, एग्रेशन बहुत रहेगा, तो उस पर ध्यान दीजिएगा। नवांश कुंडली बता रही है सही है सब कुछ, बस ज़्यादा डोमिनेट करने के किसी को कोशिश मत कीजिएगा। जहाँ तक दशमांश कुंडली की बात है, कार्य क्षेत्र में कंफ्यूजन बहुत रहेगी, लेकिन इतनी क्षमता होगी आपके अंदर कि आप ओवरकम कर जाएंगे। बिजनेस थोड़ा सा खर्चा बढ़ेगा, शॉर्टकट्स मत लीजिएगा। अभी भले आपको लगेगा वो शॉर्टकट है, आगे चलकर बहुत भारी पड़ेगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, सब अच्छा दिख रहा है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, आ, लेकिन आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वही यहाँ पर चीज़ तंग करेगी। वैवाहिक जीवन ठीक है, पैसों की बातचीत कोई मत छेड़िएगा वरना दिक्कत हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए हफ्ते का मध्य भाग भी बहुत अच्छा दिख रहा है, क्रिएटिविटी भी रहेगी, प्रोडक्टिविटी भी रहेगी। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग बने रहेंगे, एसिडिटी बहुत तंग करेगी, इंडाइजेशन रहेगी, कफ रोग रहेंगे, जिनको सांसों के रोग हैं थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा दें। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, तो पुनः ये बता रहा है कि प्रॉपर्टी संबंधित कार्य अटक रहे थे, कोई लीगल कार्य प्रॉपर्टी का अटक रहा था, पूर्ण हो सकता है कार्य। चंद्रमा आ जाएंगे सप्तम भाव में और बुध के साथ युति बनाएंगे 30 तारीख को, 30 अगस्त को होगा ये सुबह के 11 बजे, और सप्ताह के अंत तक ये योग यहीं पर रहेगा। अब चंद्रमा यहाँ पर वैसे तो 29 तारीख को मार्गी हो गए होंगे, वक्र प्रभाव नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि बुध जो है वो, बुध की बात करें, बुध मार्गी हो गए होंगे, लेकिन बुध अभी भी वक्र प्रभाव की तरह ही देंगे। क्यों? क्योंकि वो पतित है अभी भी, तो चंद्रमा का पतित बुध के साथ युति थोड़ी सी कष्टकारी हो सकती है। पहले अच्छी चीज़ों की बात कर लेते हैं। चंद्रमा अपनी ही राशि में आ गए तो बिजनेस में जो थोड़े से नुकसान हुए थे, खर्चे बढ़ रहे थे, वो कंट्रोल में आएंगे। लग्न को देखेंगे चंद्रमा, यानी कि विवाह का योग भी बन जाएगा। विवाह का योग मतलब कि विवाह संबंधित कुछ जो बातें चल रही थी वो आगे बढ़ सकती हैं। यहाँ पे बुध के साथ है और बुध आपके भाग्येश हैं, तो ये भी एक प्रकार से अच्छा है। और क्योंकि लग्न को देख रहे हैं चंद्रमा, यानी कि आपको कुछ अच्छा कार्य करने का अवसर, आपको अपना नाम बनाने का अवसर प्राप्त हो सकता है। लेकिन ध्यान क्या देना है, जैसा मैंने कहा बुध ऑलमोस्ट वक्री ही इनको मान लीजिए, क्योंकि अभी भी वो उनतीस को ही वक्री वक्री से मार्गी होंगे, लेकिन पतित है और राहु का प्रभाव भी यहाँ पर है, यानी कि मैरिड लाइफ में अचानक से दिक्कत और अचानक से आप कुछ ऐसा कर देंगे जिसके कारण आपका आपकी जो इमेज है वो ख़राब हो सकती है, स्पेशली करियर में, बिजनेस में। मतलब कि जब घर से बाहर है तो अपनी इमेज को लेकर बहुत कॉन्शियस रहेगा और इसके साथ ही अपने शत्रुओं से बच के रहेगा, क्योंकि बुध जो है छठे भाव के स्वामी हैं और वो शत्रुओं का स्थान है और ये अभी राहु का प्रभाव भी है, पतित भी है, तो इन एनिमीज जो हैं आपके वो बहुत प्रबल हो जाएंगे, आपको तंग करने का प्रयास करेंगे। तो इस चीज़ पर आपको थोड़ा सा नियंत्रण पाना है और खर्चों से बचना है और आ, किसी को फेक कोई कमिटमेंट नहीं करनी, कोई ऐसा नहीं कमिटमेंट करना जो आप नहीं पूरा कर सकते। जहाँ तक नवांश की बात है, पैसा आएगा लेकिन थोड़ा सा चिंता बनी रहेगी पैसों को ही लेकर, मतलब कि आगे के लिए पैसा पूरा पड़ जाएगा कि नहीं पड़ जाएगा, ये सारी चीज़ें तंग करेंगी। दशमांश कुंडली की जहाँ तक बात है, कार्यक्षेत्र में बहुत प्रेशर रहेगा, टेंशन रहेगी, संभाल लेंगे लेकिन टेंशन बहुत रहेगी। बिजनेस यहाँ पर आपको बहुत चीज़ों को संभालना पड़ेगा एक साथ, मल्टीटास्किंग करनी पड़ेगी, तभी जाकर कहीं ना कहीं अच्छा समय बीत पाएगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, ओवर एक्साइटमेंट तंग करती हुई दिख रही है, उस पर नियंत्रण पाना है। वैवाहिक जीवन, झूठ मत बोलिएगा, कुछ चीज़ छुपाइएगा मत, एकदम सामने आ जाएगा सब कुछ। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, बहुत अच्छा समय है। घर वालों का अगर सपोर्ट नहीं मिल रहा था किसी चीज़ पर, वो भी प्राप्त हो सकता है। सेहत के अनुसार रक्त विकार, स्किन डिसऑर्डर, किडनी की प्रॉब्लम, नसों की प्रॉब्लम, कफ रोग। सर्वाष्टक आपका फिर से चौथा भाव वाली है। अपनी किसी प्रॉपर्टी पे कंस्ट्रक्ट आदि कराना चाह रहे थे, समय बहुत अच्छा है। उपाय के स्वरूप में आपको शनि चालीसा का दो बार और हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके दोनों ही देवताओं को आपको फलों का भोग लगाना है। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।